कह सकते हैं ना पतली कमर होनी चाहिए, है ना। लड़की को कई बार देखे कहते हैं कि पतली कमर होनी चाहिए, तो वो पतली कमर जो कमर है, कमर जो कमर है वो आपकी लंबर है यानी कटी है। हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हो आप लोग? मैं kapil choudhary आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल में स्वागत करता हूं। बच्चों, स्केलेटन सिस्टम के दो पार्ट आप लोगों को दे दिए हैं। भले ही आप लोगों ने उन पर बहुत अच्छा रिस्पॉन्स नहीं दिखाया, लेकिन हमारा फ़र्ज बनता है कि आप लोगों को चीज़ें प्रोवाइड हो सकें ताकि फ्यूचर में भी आप लोग पढ़ सकें। बच्चों, आज पार्ट नंबर थ्री है। जैसा कि आप लोगों के साथ प्रॉमिस किया गया था उसी हिसाब से आज हमने अपनी रीढ़ की हड्डी प्लस अपनी पसलियां यानी रिब्स और अपना sternum यानी जो ब्रेस्ट बोन है, ठीक है बच्चों, सबसे पहले मैं आपको बता देता हूं कि रीढ़ की हड्डी में कितनी हड्डियां होती हैं, ठीक है, पसलियां कितनी होती हैं, जो पसलियां हैं आपकी वो किस हड्डी से जुड़ी हुई होती है, यहां पर आप लोग देख सकते हो ये वाली, ठीक है, तो ये वाली जो बोन है। तो बच्चों अब इन तीन चीज़ों के बारे में पढ़ना है। पहला रीढ़ की हड्डी, दूसरा पसलियां और तीसरा हमारी sternum यानी उरोस्थि, जिससे हमारी पसलियां जुड़ी हैं। देखो बच्चों, सबसे पहली चीज़ आप लोग यहाँ पे एक इमेज आपके सामने शो हो रही होगी, उसको आप लोग देखिए, बहुत ध्यान से आप लोग देखिए, ठीक है। और उसमें आप लोग जैसे देखेंगे तो आप लोगों को अपनी रीढ़ की हड्डी की स्ट्रक्चर दिखाई देगी, ठीक है। अब जहां से थोड़ा खुरदरा सा हो रखा है ये इमेज आपका, वो आपकी बाहर वाली साइड है, ठीक है, और जहां से प्लेन है वो आपकी अंदर वाली साइड है। मतलब जैसा मैंने आपको इमेज दिखाया उस इमेज में जो राइट वाली साइड है, ठीक है, जो राइट वाली साइड है आपकी राइट, ठीक है, वो आपकी बाहर वाली साइड है, ठीक है, और जो मेरी तरफ से है यानी आपकी लेफ्ट है वो आपकी अंदर वाली साइड है। देखो बच्चों, स्मार्ट बोर्ड की सुविधा तो अभी है नहीं क्योंकि इतना पैसा नहीं है हमारे पास, है ना, आपके गुरुजी के पास इतना पैसा नहीं है अभी, तो हम लोग ऐसे ही समझने करे, कोशिश करेंगे, ठीक है, हो जाएंगे। आप लोग सपोर्ट करते रहिए, शेयर करते रहिए वीडियोस को, बस हो जाएगा सब अपने आप, ठीक है। तो बच्चों पहला हमने आपको इमेज देखा, अब जान लेते हैं उसके बारे में। देखो बच्चों, हमारी जो रीढ़ की हड्डी होती है उसको मेरुदंड कहते हैं, वर्टिब्रल कॉलम कहते हैं, ठीक है बच्चों। तो रीढ़ की हड्डी को हम Backbone कहते हैं और इस Backbone को हम वर्टिब्रल कॉलम भी कहते हैं बच्चों, ठीक है। अब एक चीज देखो, यहां पर आपकी टोटल पांच बोन्स होती है, यानी पांच नाम से होती हैं, ठीक है, नाम पांच हैं, बाकी होती तो ज्यादा है, ठीक है। अब देखें कैसे होती है। एक वयस्क मनुष्य में, जैसा कि हम लोग वयस्क हैं तो हमारे अंदर वो छब्बीस हो चुकी हैं ऑटोमेटिक, ठीक है बच्चों। उसके बाद देखेंगे, सबसे पहले आप लोगों को मैंने वहां पे चित्र दिखाया था, शायद आपको अभी भी शो हो रहा होगा, ठीक है। तो बच्चों देखो, गर्दन प्लस वक्ष प्लस कटी प्लस त्रिक प्लस अनुत्रिकास्थि, आप इसको भूल जाओ, मैं सिंपल भाषा में बता रहा हूं। गर्दन का तो आप लोग समझते ही हैं। देखो बच्चों, रीढ़ की हड्डी जो है आपकी यहां से शुरू होकर, ठीक है, यहां से शुरू होकर और बिल्कुल पीछे तक आपकी यहां तक कुल्ले तक जा रही है। कुल्ला समझते हैं आप लोग, नितंब, ठीक है, समझते हैं आप, ये जो आपका ये पुट्ठा जिसको कहते हैं, ये वाला पीछे वाला, ठीक है, तो ये बच्चों यहां तक जा रही है, आप लोग देख सकते हैं, एक छोटी सी पूंछ आपको चमक चमकती होगी अपने पीछे, आप लोग उसको देख सकते हैं। तो बच्चों यहां से लेकर के गर्दन से लेकर के और आपके कुल्ले तक जा रही है। कुल्ले मतलब कुल्ले कह देते, मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है कुल्ले, ठीक है। तो बच्चों देखो अब अब आपको गर्दन, वक्ष, कटी, त्रिक सब समझना है। मेरी बात सुनो, गर्दन वाले तो आप समझिए कि जो यहां से निकल रही है वो आपकी होती है कौन सी, सर्वाइकल, जिसमें कभी कभी अगर हम कह सकते हैं कि यहाँ पर अगर हमारे गर्दन में पेन हो जाता है तो हम कहते हैं सर्वाइकल पेन है, है ना। समझ गए बात को। अब देखो गाँव के तो यही कहते हैं गुद्दी में दर्द हो रहा है ना, गुद्दी बताते हैं इसे, ठीक है। तो जहाँ पे गुद्दी होती है आपकी, यही गर्दन वाली आपकी मेरुदंड है, ठीक है। तो ये तो समझ गए आपकी सर्वाइकल कौन सी है, गुद्दी वाली, यहाँ पे लिख देता हूँ गुद्दी, ठीक है। बचपन में कहते हैं ना गुद्दी छेद इसकी, इसकी गुद्दी पर दे दो चार चांटे खींच के, ठीक है। तो वो वाली गुद्दी है। तो गुद्दी वाली बोन कितनी होती है बच्चा, सात होती है, सेवन होती है। यानी आपके शरीर में जो सर्वाइकल हड्डियां होती हैं वो सात होती हैं, क्लियर। वक्ष बेटा, वक्ष कौन सी होती है, देखो वक्ष होती है छाती वाली। अब छाती तो सामने है, लेकिन हम तो रीढ़ की हड्डी की बात करें तो बच्चों जो बिल्कुल छाती के बिल्कुल पीछे होती है, है ना, ये वाली, ठीक है, दिख रहा है आपको ये वाली, ठीक है। तो ये वाली आपकी होती है थोरेसिक। सबसे ज़्यादा हड्डियाँ इसी की होती हैं बच्चों, क्योंकि आपकी छाती देखो बहुत बड़ी है, है ना, तो इसके अंदर होती है बारह। तो छाती वाली जो आपकी बोन होती है रीढ़ की हड्डी वाली, उनको कहते हैं थोरेसिक, ठीक है। क्या कहते हैं, थोरेसिक। बात को समझ गए। उसके बाद बच्चों कटी, कटी कौन सी होती है, देखो बच्चों हमारी जो कमर है, देखो यहाँ पे थोरेसिक से नीचे एक ऐसे करके पार्ट जा रहा होगा, देखो ऐसे आ रही है ना ये, ऐसे ऐसे, तो ऐसे जा रहा होगा अंदर ऐसे, ठीक है, समझ गए, ऐसे ऐसे जा रहा होगा, ठीक है। यानी कह सकते हैं जिसको आ, कह सकते हैं ना पतली कमर होनी चाहिए, है ना, लड़की को कई बार देखे कहते हैं कि पतली कमर होनी चाहिए, तो वो पतली कमर जो कमर है, कमर जो कमर है वो आपकी लंबर है, यानी कटी है, उनमें आपकी पांच बोन्स होती है, यानी पेट के पीछे, जो आपके पेट के पीछे होती है, जस्ट एक भाग होता है ऐसे ऐसे किया हुआ, ठीक है, जिसको कई बार आप लोग ऐसे भी बना देते हो, है ना, फिगर बना देते हो, बहुत शैतान लोग हो आप लोग। तो आपकी जो कटी होती है वो पांच पेट के पीछे होती है जस्ट, ठीक है, ये आपकी पांच हड्डियां होती हैं, समझ गए। उसके बाद आती है बच्चों सैक्रल। सैक्रल जो आपकी कुल्ले वाली बोन्स हैं, आप लोग जब ले जा करके देखोगे पीछे, देखो यहाँ से इतना कैमरा शो नहीं हो रहा है, मैं कैसे आपको दिखाऊं, ठीक है। जैसे आपका जो कुल्ला हो रहा है, जहाँ पर कुल्ले हैं, तो वो आपकी बोन जो है आपकी सैक्रल बोन होती है, वो आपकी पांच बोन होती है, ठीक है। कितनी बोन होती है, पांच। अब ये पांच बोन जो है ये आपकी वयस्क मनुष्य की नहीं है, ठीक है। अभी आपको बता रहा हूँ क्या इसके पीछे एक पूरा कारण है। त्रिक आपकी होती है सैक्रल। उसके बाद जो अनुत्रिकास्थि, आपने देखा होगा हमारी कमर के पीछे पहले पूंछ वाला सिस्टम लगा हुआ था, वो पूंछ वाला सिस्टम देखो, कहते हैं ना पहले पूंछ होती थी, है ना, अब ये पूंछ आराम से मतलब चली गई। तो जो पूंछ है वो पूंछ ही आपकी कॉसिक्स है आपकी, ठीक है, अनुत्रिकास्थि है, ठीक है। तो जो पूंछ है आपकी वो आपकी क्या है, अनुत्रिकास्थि। अब बच्चों सुनो, टोटल हो गई तैंतीस, तैंतीस होती हैं बच्चे में, ठीक है, वयस्क में नहीं होती। अब होता क्या है, जैसे जैसे इंसान बड़ा होता है वैसे वैसे ये सैक्रल और ये अनुत्रिकास्थि ये नौ हड्डियां मिलकर के, पांच और चार, नौ हड्डियां मिलकर के दो हड्डियां बनाती हैं, एक सैक्रम और एक कॉसिक्स, ठीक है। तो यहां पर पांच और चार नौ हो गए। पहली गर्दन की यानी गुद्दी वाली, ठीक है, वक्ष यानी छाती के पीछे वाली, ठीक है, कटी यानी हमारी पेट के जस्ट पीछे, ठीक है, कमर पे, ठीक है, त्रिक यानी आपकी कुल्ले वाली, ठीक है, और अनुत्रिकास्त्री आपकी वो जो पूंछ वाली आप कहते हैं ना, पहले बंदर थे पिछले समय में तो वो धीरे धीरे पूंछ हट गई, उसका काम हट गया, तो वो वाली आपकी क्या है, कॉसिक्स है। अब बच्चों आ जाते हैं छाती, है ना, छाती मतलब जिगरा, अब जिगरा समझते हैं ना आप लोग तो, ठीक है। देखो हमारी जो चेस्ट है, ये चेस्ट वाली आपकी बोन्स हैं जिनको हम पसलियाँ कहते हैं, है ना। आपने सुल्तान मूवी देखी होगी, उसको कहते हैं कि पसली में चोट लगी इसकी तो पसली तोड़ दी उसने, ठीक है। तो ये पसलियां हैं बच्चों, पसलियां होती हैं चौबीस। अब इसके अंदर समझने वाली बात क्या है, इसके अंदर समझने वाली बात देखो, सबको पता है कि चौबीस होती है, बारह इधर बारह इधर, सबको पता है, लेकिन किसी को ये नहीं पता कि कौन सी हड्डी स्टर्नम से जुड़ी है, कौन सी हड्डी स्टर्नम से नहीं जुड़ी, और कौन सी हड्डियां जुड़ी ही नहीं है, ठीक है। समझ गए बात को। अब देखो बच्चों मेन बात, हमारे यहां पर पसलियां होती हैं बारह बारह चौबीस, यानी बारह जोड़ी होती हैं, बारह इधर बारह इधर, क्लियर है बात। उन बारह जोड़ियों में से जो पहली सात हैं, एक दो तीन चार पांच छह सात, पहली सात, ठीक है, जिनके पीछे आपका हार्ट होता है, वो हार्ट वाली जो आपकी सात रिब्स हैं, वो रिब्स स्टर्नम से जुड़ी होती हैं, उनको कहते हैं ट्रू रिब्स। क्या कहते हैं? ट्रू रिब्स। ट्रू मतलब असली, ठीक है, समझ गए। उसके बाद मैंने आपको बता दिया कि एक से लेकर सात तक ट्रू रिब्स होती हैं, और ये किससे जुड़ी होती हैं आपकी, यहां पे लिख रहा हूं मैं, स्टर्नम से जुड़ी होती हैं, स्टर्नम से जुड़ी होती हैं, ठीक है। स्टर्नम आपको अभी बताने वाला हूं, बस अभी के लिए आप इतना समझ लें कि जो रिब्स जिस हड्डी से जुड़ी रहती है वो आपकी स्टर्नम है, ठीक है। तो एक से लेकर के सात हड्डियां जो ट्रू रिब्स हैं, ट्रू पसलियां, असली पसलियां हैं, वो आपकी स्टर्नम से जुड़ी होती हैं, ठीक है बच्चों। उसके बाद आठवीं, नौवीं और दसवीं, यानी एट, नाइन और टेन, ये पसली आपकी फॉल्स रिब्स होती हैं, फॉल्स रिब्स इनको कह सकते हैं, ठीक है, क्योंकि ये स्टर्नम नहीं, ये ऊपर वाली अपनी जो पसली है उनसे जुड़ी होती है, ठीक है। डायग्राम में देख लो, मजा आ जाएगा फुल, पता चल जाएगा आपको कौन से वाली, ठीक है। तो ये वाली आठ, नौ और दस ये होती है आपकी फॉल्स रिब्स, ठीक है, यानी आपकी असत्य पसलियां, ये आपकी ऊपर वाली पसलियों से जुड़ी होती हैं, समझ गए। उसके बाद होती है ग्यारह व बारह, ये लास्ट वाला है, इनको कहते हैं चाल्य पसलियां, यानी फ्लोटिंग पसलियां। बच्चों ये जो जुड़ती हैं ये आपकी ना तो स्टर्नम से नहीं जुड़ती, पहली चीज तो ये है ये स्टर्नम से नहीं जुड़ती, ठीक है। इनकी जो एंडिंग है वो आपकी पीठ पर ही हो जाती है, ठीक है, इनकी जो एंडिंग है आपकी पीठ पर हो जाती है, ये आपकी किससे नहीं जुड़ती, स्टर्नम से नहीं जुड़ती। कई बार क्वेश्चन पूछा गया है कि कौन सी जो आपकी रिब्स है वो आपकी स्टर्नम से नहीं जुड़ती, तो ग्यारहवीं और बारहवीं, कोई दिक्कत नहीं आने वाली। अब बच्चों जिस स्टर्नम से ये जुड़ी हुई हैं उसको भी जरा देख लेते हैं।
देखो बच्चों यहाँ पर इमेज देखो आप, सबसे पहले इमेज देखो, मजा लो जिंदगी का, ठीक है, क्योंकि जिंदगी का मजा खट्टे में है भाई, ठीक है। उसके बाद देखो sternum जो है उरोस्थि, sternum जो रिब्स को जोड़ करके रखती है, ठीक है, ये आपकी रिब्स हैं, ठीक है, इनके बीच में जो आपकी हड्डी है वाली देखो, ये जो बीच वाली हड्डी है, यहाँ पे इमेज भी आपको दिख रही होगी इधर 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 जहाँ भी आप देखो, ठीक है। तो इसको कहते हैं ब्रेस्ट बोन, ब्रेस्ट यानी छाती वाली बोन। हमारी छाती को डेवलप करने के लिए सौ परसेंट हाथ इसी का है, क्योंकि रिब्स कहाँ जुड़ती है अगर ये sternum ना होती। आपका जो हार्ट होता है वो इसी sternum के पीछे होता है, क्लियर है, पहली और छठी बोन के पीछे। तो sternum जो है मोस्ट इंपॉर्टेंट रोल रखती है और बहुत सारे हमारे ऑर्गन्स को भी बचाती है, ठीक है। तो यहाँ पर इसको ब्रेस्ट बोन कहते हैं, केवल एक होती है, समझ गए, केवल एक ही होती है, ज़्यादा नहीं होती। अब देखो बच्चों इसकी एक्चुअल स्थिति क्या है। हमारी गर्दन, ये जो गर्दन है ना, देसी वाले नाड़ बोल देंगे इसे, नाड़, ठीक है, नाड़ ही बोल लेंगे, है ना, हमारी भाषा वाले, ठीक है। गर्दन के नीचे, गर्दन यानी ये वाली है ना, गर्दन के नीचे और पेट से ऊपर, ये जो पेट है उससे ऊपर, ठीक है। तो ये वाली जो पोर्शन है, ये वाली sternum की पोर्शन है, यहाँ से आपके रिब्स जो है वो क्या हुए हैं, जुड़े हुए हैं।